हालो एबीवन, वेलकम फो कोसिर क्लासिस, आज की वीडियो है अना यूस के अक्टूबर निवमबर 2022 वाले बच्चों के लिए हैं काफी बच्चों को पता नहीं होता कि उनकी एक्जाम फीज जाती है तो आप सभी स्ट्मेंट के पहले एडमिशन होता है, एडमिशन के बाद में आपकी एक्जाम फीज जाती है अगर आपने अभी तक अपनी एक्जाम फीज नहीं पे करी है, तो प्लीज अपनी एक्जाम फीज पे कर दीजे otherwise आपके admission कराने का भी कोई फाइदा नहीं होगा अगर आप exam fees नहीं पे करते हो तो ऐसे में आपका hold ticket issue नहीं किया जाएगा और आप exam भी नहीं दे पाओगे तो अभी मैंने इससे पहले भी अलड़ी वीडियो बनाई हुए कि exam fees last date ये है आप जल्दी से अपनी exam fees pay कर दीजे हो सकता है आप तक मेरी वीडियो स्टैंपे ना पोची हो लेकिन अभी भी देड नहीं हुई है अभी भी 15 सुरूपे late fees के साथ अपनी exam fees pay कर सकते हैं अगर आप pay कर सकते हैं 15 सुरूपे late fees के साथ तो अपनी exam fees 20 जुलाई से पहले पहले जमा कर दीजे 20 जुलाई के बाद में आप अपनी exam fees pay नहीं कर पाएंगे late fees के साथ भी तो 20 जुलाई से पहले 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 अपनी exam fees pay कर दीजे और अगर आपको ये लगता है कि माली जे आप 1500 extra नहीं pay कर पाओगे तो इसमें कोई डढ़ने वाली बात नहीं आप ये मासोचों के आपको दुबारे से admission कराना होगा नहीं ऐसा खुछ नहीं करना होगा आपको थोड़ा सा wait करना होगा आप November में या December में exam fees पे करके अपरेल 2023 में भी अपने exam दे सकते हैं तो अगर आपको time का कोई issue नहीं है तो आप अपरेल 2023 के भी exam दे सकते हो अगर आप 1500 extra पे नहीं कर सकते है ना ही उसको तो ठीक है तो अभी आप अगर कर सकते हैं exam fees पे तो 20 जुलाई से पहले पहले exam fees पे कर दीजिए otherwise आप wait कर लिजे November दिसंबर का ठीक है तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही और इसी तरीके के अपडेट के लिए important questions की वीडियो के लिए चैनल को subscribe कर लें bell icon को press कर लें चैनल पर आपको पूरी तियारी कराए जाएगी चलिए आज की वीडियो में इतना ही मिलेंगे नाग से वीडियो में thank you for watching